रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजे हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट खबरे सबसे पहले मौसम विभाग के अनुसार लखनव, हर्दोई, सीतापुर, बारा बंकी, उनाव समेत कई जिलों में आज तेज बारिश का अनुमान है साथ ही धूल भरी आंदी भी चल सकती है विभाग के अनुसार ऐसा मौसम पूरे हफ़ते बना रहेगा इस साल मौसून को लेकर भी मौसम विभाग के ताजा अनुमान उत्साहजनक है विभाग के ताजा अनुमान के मताबिक, मद्ध पस्चिम क्षेत्र में इस साल जुलाही में खूब बारिश होगी यूपी भी इसी क्षेत्र में आता है जुलाई में यहां 101 प्रतिशत बारिश की उम्मीद जताई जा रही है अगस्त में भी 94 प्रतिशत तक बारिश होने की संभावना है इस साल मौनसून में कुल 99 प्रतिशत तक बारिश का अनुमान है 41 से 44 डिगरी के बीच उमस भरी गर्मी में तपा रहे प्रदेश में मौसमी उठा पटक का दोर अभी अगले 3-4 दिनों तक जारी रह सकता है आते जाते बादनों संग गरज चमक के साथ प्रदेश के कुछे के लाकों में आंधी अंधर चल सकते हैं आँ चलिक मौसम विज्यान के इंद्र के मौसम विज्यानियों ने मौसम के इसी तेवरों संग प्रदेश में आंधी अंधर की चेता वनी जारी की है मौसम विज्ञान के इंद्र के निदेशक जेपी गुप्त ने बताया कि बंगाल की खाड़ी से आ रही नमहवाओं और पूर्वी उपर के उपर सक्रिये एक चक्रवात ये दबाव के छेत्र के चलते प्रदेश में गरज चमक के साथ आंधी अंधर के आसार बने रहेंगे अगले 24 से 48 घंटों के दोरान प्रदेश के पूर्वी और पस्चमी उपर के इलाकों में गरज चमक के साथ धूल भरे तेज अंधरों की चेतावनी जारी की गई है वारानसी, इलाहबाद, जहांसी, कानपूर, इटावा, फतेवगर, बांधा, उरई, अमीरपूर, आगरा में दिन का अधिक्तम पारा 41 से 44 डिगरी की बीच दर्ज हुआ इलाहबाद और बांधा सबसे गर्म रहे, जबकि सुबह से शाम तक गरज चमक के साथ बांधा में 20 मिमी, बारिश दर्ज की गई